Hello अच्छों, so hopefully आप सब बहुत बढ़ी होंगे और अपनी preparation बहुत अच्छे से कर रहे होंगे इस वीडियो में मैं आपसे कोशन कुछने वाला बहुत ही बेसिक सा और बहुत ही प्यारा कोशन इसका answer comment box में जरूर comment करिएगा और यह जो मैं series चला रहा हूँ मैं यह continue रखूँगा और ऐसे छोटे-छोटे basics मैं आपके बहुत सारे बहुत अच्छे कर दूँगा और यह basics gate exam point आविव से gate exam के लिए बहुत ज़्यादा important है तो अगर यह basics आपको आते हैं तो बहुत अच्छी बात है आपके preparation एक तम right direction में चल लिए और अगर यह basics मिस हो रहे हैं तो इसको visit करिए इसको correct कर लिजे इसको सीख लिजे कोंकि एक बहुत काम आएंगे आपके gate exam के preparation में तो इसको miss मत करिए comment box में comment जरूर करिएगा तो question ध्यान से सुनिए एक system है जिसमें अगर मैं input x of t लगाता हूँ तो output आता है x of sin t ध्यान से x of t input लगाया output आया x of sin t तो अगर मैं input x of t plus 2 apply करता हूँ तो output क्या आएगा यह comment box में comment करके बताना है और बहुत ही simple सा question लग रहा है लेकिन बहुत tricky है अगर ध्यान से नहीं करेंगे तो गलत होने के chances बहुत ज़्यादा है और gate आपके साथ यही करवाता है तो comment box में answer जरूर comment करना मैं जरूर बताऊंगा आपका answer सही है या गलत है और guide करने की भी कोशिश आपको जरूर करूंगा तो यह series continue रहेगी और आपके basics में इसी तरह से धीरे-धीरे strong बनाता जाओंगा ठीक है ना तो मिलेंगे किसी और वीडियो में till then bye bye take care of yourself